देखिए, हमारे देश के प्रधानमंत्री कहना चाहते हैं कि ये काले कानून नहीं है, जबकि हमारे किसान और हम सब लोग यहाँ पचहत्तर दिन से खड़े हैं यहाँ काले का, और जो कि संसद में कृषि मंत्री ने भी आठ बिंदुओं पर अपनी सहमति दी है कि हाँ आठ बिंदुओं में गलत है, और जो बाकी तीन बिंदु हैं उनमें हमारे कृषि नेता भी कह रहे हैं कि काले कानून है, और हमारे देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने जो मैं हमारी देश की इकोनॉमी को बढ़ाने वाली चीज़ें थी उनको सबको बेच दिया है और बेचकर हमारे देश को खोखला कर दिया है। जो हमारे देशी की बॉडी थी उस बॉडी को ढांचा दिखाकर कह रहे हैं कि मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने पहले दो करोड़ युवाओं को रोज़गार दिया, फिर किसानों के खाते में पंद्रह लाख दिए, किसी के खाते में पंद्रह पैसे भी नहीं आए और एक किसी की भी सरकारी नौकरी नहीं लगी। और अब हमारे किसानों के लिए ये आय को दोगुना दोगुना आय करने के लिए कह रहे हैं। जब हमें एक चीज़ है, अभी आप मीडिया से हैं और आप कहें बोले आप मेरे साथ ये माइक लेकर किसी का इंटरव्यू ले लो, मेरी इच्छा नहीं है, मैं कहूँगा मुझे खाना खाना है, मैं पहले खाना खाऊंगा, तो आपकी ज़बरदस्ती तो होगी नहीं कि मैं आपके जाके किसी का इंटरव्यू ले लूँ। उसी तरह से हमारे देश के प्रधानमंत्री हमारे ऊपर ये काले कानून थोप रहे हैं और जब तक ये काले कानून वापसी नहीं होंगे जब तक हमारी घर वापसी नहीं होगी। चाहे हमें आज पचहत्तर दिन हुए हैं, चाहे दो साल लग जाएं, चाहे सरकार है, जब तक कितने भी दिन लगे, जब तक काले कानून वापसी नहीं होंगे जब तक घर वापसी नहीं होगी। मैं सरकार से कहना चाहूँगा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री और देश के कृषि मंत्री जो अपनी कृषि मंत्री जो है मंत्री जी के चश्मे और MODI जी के जो बने हुए चश्मे से देख रहे हैं कृषि कानून को, वो चश्मा हटाकर एक किसान और एक आम आदमी की हैसियत से देखें तो उन्हें पता पड़ेगा कि काले कानून में क्या काला है।
जिस तरह से भाजपा गवर्नमेंट बदनाम कर रही है कि यहाँ पर हर सूबे के हर जगह किसान नहीं हैं, तो मैं सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि मैं खुद खुद पूर्वी उत्तर प्रदेश से डॉक्टर नादिर सलाम, मैं वहाँ सिद्धार्थनगर गांव में एक कस्बा है इटवा, मैं वहाँ का रहने वाला हूँ। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही नहीं, पूरा पूर्वी उत्तर प्रदेश इनके कारनामों को देख चुका है। छब्बीस जनवरी का कारनामा इन्होंने ऐसा किया है, ऐसा हमारे किसान किसानों को उन्होंने बदनाम करने के लिए जो षड्यंत्र रचा था, जिसमें ये पूरी तरीके से फेल हो गए। इसको सोशल मीडिया के माध्यम से और जो कुछ हमारे निष्पक्ष पत्रकार हैं, जो कुछ मेन स्ट्रीम की मीडिया है, उसने तो बहुत भ्रमित किया, लेकिन जो हमारे सोशल मीडिया के हैं या जो कुछ निष्पक्ष पत्रकार हैं, उन्होंने देश और दुनिया को दिखा दिया कि ये सरकार पूरी तरीके से हमारे किसानों को बदनाम करना चाहती है, जबकि ये अपने काले कारनामे में आज फंस चुके हैं। इनको ये देश को बताना होगा कि जो हमारा अन्नदाता है, जो हमारा किसान है, क्या ये आतंकवादी है, क्या ये खालिस्तानी है? इनको आज बताना होगा। आप इन नुकीले तारों से, इन कटीले तारों से, इन बैरिकेडिंग से आप देख सकते हैं कि अब इनको सिर्फ यहाँ पर लाकर मिसाइल और टैंक लगाना है, यानी कि ये बॉर्डर पर जितनी सुरक्षा नहीं दे पा रहे हैं, जहाँ पर इनको देने की ज़रूरत है वहाँ पर ये नहीं दे पा रहे हैं, और हमारे किसानों के लिए उन्होंने कटीले तारों का एक पूरा जाल बिछा के रखा है। तो मैं इस सरकार से कहना चाहता हूँ कि आप इतने अहंकार में इतना चूर मत हो जाइए कि आपका जो है अंत तुरंत हो जाए। आपका अंत होना तो अब स्वाभाविक हो गया है। अब देश की जनता जान गई है कि ये आपको पूरी तरीके से उखाड़ फेंकने वाली है, लेकिन आप अभी तक नहीं सचेते हैं। ये हमारे जो किसान हैं, ये धरती के लाल हैं, सच में यही धरती के लाल हैं, इन्हीं का ये देश है। ये अंडानी adani ambani के दलालों का देश नहीं है, ये हमारे किसानों का देश है, ये हमारे नौजवान का देश है, ये हमारे मजदूरों का देश है। इसमें तुम्हारी कोई भी दादागिरी नहीं चल पाएगी। आज नौजवान पूरी तरीके से इकट्ठा हो गया है, कमरबद्ध हो गया है तुमको उखाड़ फेंकने के लिए। 2022 आने वाला है, तुमको इसका सबक, किन किसानों की इस दर्द का सबक तुमको मिलेगा। पहले 2022 में योगी सरकार को उखाड़ा जाएगा, उसके बाद 2024 में MODI सरकार को उखाड़ के फेंका जाएगा। जब तक इनको उखाड़ के हम फेंकेंगे नहीं, तब तक इनका अहंकार चूर नहीं होगा। सत्ता परिवर्तन तो इतना ज़रूरी हो गया है, ये हमारे किसान आज जान चुके हैं, और यह आंदोलन पूरा जन आंदोलन बन चुका है। इन किसानों के साथ माएँ भी हैं, बहनें भी हैं, बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, नौजवान भी हैं, व्यवसायी भी हैं, सिर्फ इनके कुछ चार पांच पूंजीपति मंत्रियों को छोड़कर।